हेलो दोस्तो वालकम तो दे एनन ट्यूट्स आज की वीडियो में मैं डिसकस करूंगा अबाउट वेरियबल मुटेशिंज एंड टाइब कोर्शिन इन जावस्क्रिप्ट या प्रोग्रामिंग लेंग्विज में तो चलिए शुरू करते हैं ओके सो वेरियबल मुटेशिंज एंड टाइब कोर्शिन ये दो ऐसी चीज़े हैं जो बजाहिर मुटेशिंज दिखती हैं मगर बहुत ही सिंपल कॉंसेप्ट है वेरियबल मुटेशिं मीन्स डड़ जावस्क्रिप्ट केंड चैंज वेरियबल टाइप्स ऑृत्मेटप कर लिया नि कि वेरियबल अपना टाईप ऑृतमेटिकरी चैंज कर सकता है जैसे कि अगर यहाप नम के एक्जेंपल लेते हैं तो यहाप यह ओ комментар लेकिन मैं इस नेम को जो है बूलिय में ट्रांसफर कर सकता हूं जैसे कि name is equal to true तो यह जो concept होता है यह हमार पास होता है variable mutation तो अब जो अगर मैं console.log करूंगा name को और यहाँ पर भी मैं console.log करता हूं name को तो आपको difference बता चल जाएगा कि क्या difference है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे actually I think something is going wrong 12 में तो कुछ ही नहीं हुआ है इस देट है नहीं यह सो यह देख सकते हैं तो उपर यह जो था वो एहमार एक string था लेकिन नीचे आते ही वो जो है आप मजीद स्ट्रिंग ना रहा वो अब जो है आपके पास एक बूलियन वेली बन गई है तो यह चीज़ जो होती है हमारे पास होती है वेरियबल म्यूटेशन यानि वेरियबल अपना टाइप जो है आपके ना एक्टमेटिकली विदाउट स्पेसिफिकेशन स्ट्रिंग में कर्वाट हो जैसे के अगर मैं यहाद पर लगाता हूं नेंब गोल्च जैसे के डिफेरियर्ण तैंड ही है तो अब एक आदमी है 23 साल का तो अब यह मैंन भी हमारे पास स्ट्रिंग है और यह 23 भी स्ट्रिंग है और अगर यहाँ पर मैं इस मेरिड लगाता हूँ करके स्ट्रिंग में करफ जाता है तो यह सब किसा अब एक स्ट्रिंग है यह पूरा यह पूरा को जो है यह जो स्ट्रिंग की तरok Ps कम केते हैं टाइप कोउर्शन इसकी काफी usage होती है हमारे पास different जब हम program करते हैं उस वक्त So I hope so आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी So अगर पसंद आई है तो like कीजिए, subscribe कीजिए तो thank you very much for watching this video